हेलो मेरी प्रिये छात्रों आप सभी का एक बार फिर स्वागत है आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिच्छक भर्ती समाचार मद्पिर्देश बर्गेक एबं बर्गेदो को लेकर अगर आपने मद्पिर्देश में सिच्छक भर्ती परिच्छा बर्गेक बर्गेदो का ए वीडियो आज का अब जैसा कि आप सभी हां पर देख रहे हैं जन जाती विभाग के स्कूलों में सीचकों को इस्थाई भरती राजमंतरी को सौपा ग्यापन जैसा कि आप सभी यहां पर देख रहे हैं आबेदक मांग कर रहे हैं मर्द पिर्देश सासन से जन जाती बिभाग में जितनी भी लिक्त पद हैं सभी लिक्त पदों पर इस्थाई सिच्छकों की भरती हो राजमंतरी को सौपा ग्यापम हमारे पास खबार आ रहे हैं अमर पा स्थाई सिच्छकों की भरती की मांग की आबेदकों ने कहा है कि मद्द पिदेश में इस्थाई सिच्छकों की भारी कमी है जन जाती बिभाग की हम बात कर लेते हैं तो आखड़ा आपको दिखा देते हैं जन जाती बिभाग के 1569 सरकारी स्कूल तो बिना सिच्छक के ही सं चालन हो रही है अली राजपुर में 256 जावुगा में 208 बढ़वानी में 128 सीधी में 122 मंडला में 237 धार में 208 इस्कूल सीचक भी हीने मतलब यहां पर सीचक ही नहीं है और इस्कूल का संचालन हो रहा है प्राइवीड सीचकों की द्वारा यानि अत्ती सीचकों की द्वार इस्कूलों का संचालन हो रहा है मद्पिदेश में रिक्तपद खा लिए फिर भी सीचकों की भरती क्यों नहीं करना चाती सासन हमें समझ में नहीं आता आकर सासन रोजगार की देने के बाद ही तो बड़े-बड़े बाद ही करती लेकिन रोजगार की जब बात आती है तो म हम आपको बता दे, 2011 में मद्ध पिदेश में 27 सिच्छकों की भरती हुई थी, 2011 के बाद सिच्छकों की भरती नहीं हुई, 2019 में बर्ग एक बर्ग दो का एक्जाम करा लिया, लेकिन आज तक किसी भी आविदक को जॉइनिंग नहीं मिली, बर्ग तीन की परिच्छा फारम भर चुके हैं, लेकिन आज तक परिच्छा नहीं हुई, पाता परिच्छा पाज सिच्छकों ने भरती के लिए क्या प्रिदर्शन, यहां पर आप देख रहे हैं, खबल आ चुकी है, हमारे पास भूपाल से, स्कूल सिच्छा विभाग, एबम आरमद आदिम जाती कल्यान विभाग द्वारा, इस्थाई सिच्छकों में भरती में, देरी एबम लिक्त पदों में, ब्रिधी की माम को लेकर, मंगलवार को, यहां पर देख रहे हैं, मंगलवार को, सिच्छक पाता परिच्छा उत्तिर अभ्यर्थियों ने भूपाल में पिदर्सन किया आदम जाती कल्यान मंत्री मीना सींग के नाम ग्यापन सौपा गया ग्यापन में मादमिक सिच्छक भरती के लिए यहां पर देख रहा है मादमिक सिच्छक भरती के लिए सीरी के रोष्टर जारी करने की मांग की गई सिच्छक पात्ता संग की पिर्दे संयोजक रंजीत गोर्ण ने बताया की स्कूल सिच्छ बभाग एवं जन जाती कल्यान बभाग में के लिक्त पदोपर इस्थाई सिच्छकों की भरती के लिए प्रोफेशनल एक्जामनेशन बोर्ड यानी पीवी का जिक्र किया है प्रोफेशनल एक्जामनेशन बोर्ड ने संयोग रूप से सिच्छक पात्ता परिच्छा 2019 में आयुजित की थी दो बरसों के बाद भी आदिम जाती कल्यान बभाग से मादमिक सिच्छक भरती के लिए यहाँ पर देख रहे हैं आप सभी मादमिक सिच्छक भरती के लिए रो एक एवं बर्ग दो में अतीश सीर्ग सास की स्कूलों में सिच्छकों की भरती की जाए इसकूल सिच्छ भवाग के समस्त पदों को भरा जाए आदिम जाती कल्यान बभाग में जितने भी पद सिच्छकों के लिख्त हैं सभी पदों पर भरती हो ठीक है बर्ग दों के पद पहले देंगे जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें श्थियर करें नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले एक आउस दक सूचना मेरे प्रिये चात्रों अगर आप MPPSC ब्यापम परिच्छा क्रेक करना चाहेते हैं तो हम आपको बताएंगे अनकेडमी के बारे में अनकेडमी से आप पढ़ाई कर सकते हैं बिल्कुल फ्री अभी आप अपने मुबाइल में अनकेडमी लर्निंग अपको इस्टॉल करें सबसे पहले हम आपको बताएंगे फ्री और सब्सक्रिप्शन प्लान में क्या अंतर होता है अगर आप अनकेडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं यानि प्लस बैच कम्प्लिट स्लिवस कराया जाएगा अनलिमिटेड के प्रैक्टिस टेस्ट होंगे अनलिमिटेड में PDF सब्सक्रिप्शन प्रैक्टिस टेस्ट होंगे PDF नोट्स भी आपको लिमिट की मिलेगी लिमिट के डाउट लाइब क्लेंग सेशन होगा ठीक है अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको क्या बैनिफिट मिलेगा लन फ्रॉम यूर फैबरिट टीचर थ्रो आपको पूरा स्लेबस कम्प्लीट कराया जाएगा ठीक है अगर आप MPPSC प्री 2020 एक्जाम के लिए रिवीजन केम्प में सामिल हो सकती है ठीक है हम आपको बता दें आनकेडवी पर बीटली मॉक टेस्ट आपको लिया जाएगा आपका 5 मार्च से 31 मार्च तक हमारा फ्री डिवीजन केम्प है आप सभी इसमें पार्टिसपेट करें जैसा कि आप सभी देख रहे हैं स्वामबार से लेके सुकुरबार तक हमारी लाइब किलास होगी सनीबार और रवीबार को आपका सुबह 10 बजे से टेस्ट लिया जाएगा ट 12 मार्च को डिसकस किया जाएगा ठीक है अगर आपकी फर्ष्ट रेंक आती है तो MPPSC बन यर का सब्सक्रिप्शन लेते हैं आप तो 50% का डिसकाउंट मिलेगा दो से 3 रेंक आती है तो 40% का डिसकाउंट मिलेगा इसको अच्छी से एक बार पढ़ लें मद्ध पर इसके आप MPSI परिच्छा की तयारी कर रहे हैं तो मद्ध पिदेश के टॉप एजुकेटरों की द्वारा यह हमारा टेस्ट का टाइम रहेगा MPPSC के लिए 20-22 मार्च को टेस्ट होगा MPPSI के लिए 13 मार्च को टेस्ट हो चुका है अगर आपकी इसमें टॉप 3 रेंक है तो आपको एक मैने का सब्सक्रिप्शन फ्री में दे दिया जाएगा ठीक है टेस्ट का टाइम रहेगा 10 से लेके 1 पी एम देखिए यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर क्या लिखा है आप सभी के लिए ठीक है अनकेडमी डेली MPG के फ्री टेस्ट अनकेडमी पर डेली MPG के फ्री पर ससक पाफ दॉक्त का है 10 का डिसकाँट दे दिया जाएगा यो बनियर का प्लस सबसक्रिप्शन Alone अगर एक साल से जानदा कब प्लाण लेते इस तो तीस परसेंट का डिसकाउन्ट मिलेगा अगर आपकी फिस्ट रैंग रैंक सेंंगर तो 15 परसेंट नोट कर लें ठीक है इसके बाद देख लें मद्ध पिदेश के टॉप एजुकेटर है इनकी द्वारा आपको पढ़ने का मौका मिलेगा हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है फाउंडेशन बैच चौविस मार्च से 26 मार्च से MPSI बालों के लिए नया बैच स्टार्ट हो चुका है आप सभी इसमें पार्टिसिपेट जरूर करें ठीक है अपकमिंग बैच इन फरवरी ठीक है मार्च ठीक है अब हम आपको बता दें कि आपको कैसे सब्सक्रिप्शन लेना है ठीक है तो मैं आपको बता देता हूं बच्चों सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले आप गूगल प्ले स्टोर से अनकेडमी लर्निंग अप को स्टोर करें सिलेक्ट और गोल करेंगे MPPSC ब्यापम इसके बाद सब्सक्रिप्शन आएगा तो सब्सक्रिप्शन बच्चों अगर लेना चाहते हो तो अच्छे से तयारी करना है आपको तो कम सकम एक स साल का सब्सक्रिप्शन जरूर लें क्योंकि हाँ पर बहुत सारे आपको बेनिफिट मिलेंगे सभी किलासों की PDF नोट्स मिलेंगे आपको डेली आपको चैप्टर वाइज क्लास प्रोबाइड कराई जाएगी है ना और टॉपिक वाइज MCQ होंगे अच्छी से तयारी करें कम से कम सब्सक्रिप्शन लेना है बच्चो तो एक साल का जरूर लें और 10% डिसकाउंट पाने के लिए आप सभी हमारा रेफर को डियूज करेंगे L.U.C.K.Y. लकी सर आपको 10% का डिसकाउंट दे दिया जाएगा अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें सियर करें और जितनी भी नए श्टूडेंट है वो चैर को सब्सक्राइब कर लें बच्चो अनकेडमी पर आप लकी सर से भी मदपिद करें सामान ज्यान पड़ सकते हो लकी सर की रात को 9 बज़े किलास होती है तो आप सभी 9 बज़े लकी सर की किलास को जगु अटेंड करें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लकी सर की अनकेडमी प्रो फायल की लिंग आप पर जाकर आप सभी लकी सर को फ sector को फोलो करेंगे तो आपको उनकी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा धन्दवाद